तो कैसे हो सिविल इंजीनियर्स, I hope सब अच्छे होंगे। तो आज फिर एक Interview Questions पे हमारा वीडियो है, Railway Engineer Interview Questions। जो रेलवे में बेसिकली जो रेलवे का इंटरव्यू होगा उसमें आपको ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। कंप्लीट वीडियो देखना, काफ़ी नॉलेज इसमें से मिलेगा आपको। अप्रॉक्स कोई दस क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ तस्वीरों के साथ, और इसमें आपको आइडिया लग जाएगा कि क्या चीज़ होती है और क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है, तो ईजी होगा आपको समझने में। तो स्टार्ट करते हैं। जो length of each fish plate, जो फिश प्लेट यूज़ की जाती है, जो रेल्स दो होती हैं, मतलब समझ रहे हो, रेल रेल को जोड़ने के लिए जो फिश प्लेट, मतलब एक जॉइंट बनाने के लिए एक फिश प्लेट यूज यूज़ की जाती है। सामने आप फिश प्लेट देख रहे हो जिसमें बोल्ट लगे हुए हैं, उसकी लेंथ कितनी होती है? उसकी लेंथ होती है four five seven point two M M. ठीक है, हमेशा याद रखना, ये इंटरव्यू में पूछा जाता है कि बाकी ऐसे तो काफ़ी टाइप की फिश प्लेट आती हैं, लेकिन उसकी लेंथ कितनी होती है? Four five seven point two M M. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। दो rail chair are use to fix, जो रेल चेयर है, तो सामने आप रेल चेयर देख रहे हो जिनमें दो बॉक्सेस में चेयर, मतलब चेयर हो गई कि बैठने के लिए की चीज़, तो डबल हेड रेल होती है जो, उसमें हम रेल चेयर यूज़ करते हैं। मतलब ऊपर भी हेड होता है, नीचे भी हेड, एक फ्लैट हेड होती है, वो आगे दिखाता हूँ मैं। तो उसको रेस्ट करने के लिए, उसको अच्छे से फिक्स करने के लिए तो हम रेल चेयर करते हैं, अगर डबल हेड रेल हम यूज़ कर रहे हैं, जो आप सामने पिक में देख रहे हो, इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Bearing plate are use to fix dash rails on wooden sleeper. Bearing plate होती क्या है, आप सामने पिक में भी देख रहे हो। बेरिंग प्लेट हम यूज़ करते हैं जो हमारी फ्लैट हेड रेल होती है, जैसे सामने आपको दिख रहा है फ्लैट फुटेड रेल और बेरिंग प्लेट नीचे, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, बेरिंग प्लेट यूज़ करते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये इंटरव्यू में पूछा जा सकता है कि जो फ्लैट फुटेड रेल होती है उसको हम कैसे फिक्स करते हैं स्लीपर पे, या जो बेरिंग प्लेट है उस पर किस लिए यूज़ आती है, कौन सी रेल हमें उस पर बिठानी होती है, डबल हेड या फ्लैट फुटेड हेड रेल। अगला जो क्वेश्चन है इंटरव्यू में पूछा जाता है वो है the main purpose of using bearing plate. हम बेरिंग प्लेट यूज़ क्यों करते हैं? जैसे हमने पीछे देखा फ्लैट फुटेड रेल होती है जो, उसमें हम बेरिंग प्लेट करते हैं फिक्स के लिए। तो इसका आंसर आपको देना है distribute the pressure over wider area, मतलब जो फ्लैट फुटेड रेल का वो आएगा, वो जो नीचे बेरिंग प्लेट होगी वो इजीली डिस्ट्रीब्यूट कर देगी, जो भी उस पर लोड आएगा वो जो नीचे स्लीपर लगा होगा उस पर ईजिली डिस्ट्रीब्यूट कर देगी। इसलिए हम क्या करते हैं, जो बेरिंग प्लेट है वो हम यूज़ करते हैं किसके नीचे, फ्लैट फुटेड रेल पे। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आपको इंटरव्यू में, अगर आप रेलवे में भी जाते हो, रेलवे के इंटरव्यूज़ होते हैं जहाँ आपको कोई काम मिल रहा है रेलवे में, तो ये क्वेश्चन आपको फेस करने पड़ेंगे, इसलिए आपको ये पिक्स के साथ दिखा रहा हूँ कि आपके काफ़ी काम आए ये क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन जो है The creeping of rail can be checked by using, कि जो क्रीपिंग होती है रेल की उसको हम कैसे चेक करते हैं, क्या उसके लिए इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं, तो मैं आपको दिखाता हूँ। तो सामने आप एंकर देख रहे हो, एंकर की हेल्प से पता चलता है कि उसमें कितनी क्रीप आई है। क्रीप है क्या, मतलब मूवमेंट होती है रेल्स की, जब ऊपर ट्रेन चलेगी तो जो नीचे रेल्स लगी होती हैं उनकी मूवमेंट होती है, उसको चेक करते हैं कि ज़्यादा क्रीप तो नहीं हो गई है, मतलब सौ एम एम तक कुछ लिमिट होती है इसकी, एक सौ छत्तीस एम एम तक शायद। तो लेकिन इससे हम एंकर से पता चल जाता है, उसका घिसाव आप सामने देख रहे हो तो उससे आइडिया हो जाता है कि कितनी हुई है। अगला क्वेश्चन है, on Indian railway minimum formation width in embankment for single line of broad gauge, तो वो कितनी होती है, 6.1 मीटर। आपने देखा होगा जो एग्रीगेट डाला होता है, कैंकरा डाला होता है, वो कितना वाइड होता है। कोई भी एक अगर उसमें से रेलवे लाइन जाने वाली है, single line gauge, broad gauge की, ठीक है, ब्रॉड गोज, तो उसमें कितना 6.1 मीटर एम्बैंकमेंट बनाते हैं। जैसे आपने देखा होगा एक ट्रेपोजॉइडल फुटिंग जैसी, मतलब एक ट्रेपोजॉइडल एक शेप का बनाया होता है, उसके ऊपर ट्रैक लगा होता है, तो वो कितना होता है मिनिमम 6.1 मीटर। अगला क्वेश्चन है, the device used for changing the direction of engine is called turn table. सामने आप टर्न टेबल देख रहे हो, उसकी पिक दिख रही होगा आपको। क्या होता है, पहले पहले अभी इंडिया में तो शायद एक दो जगह है ये पे कि जो डायरेक्शन चेंज करते हैं, अगर इंजन की डायरेक्शन चेंज करनी हो एक ही जगह से तो टर्न टेबल यूज़ करते हैं। इस पर जब इंजन खड़ा होगा तो ये घूमता है, मतलब टेबल की तरह घूमेगा, उसका फेस चेंज हो जाता है इंजन का। तो इसको बेसिकली यूज़ किया जाता है जब भी इंजन का जो लोकोमोटिव होता है उसको चेंज करने के लिए हम क्या करते हैं, टर्न टेबल यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन है, the device you provided to prevent the vehicle from moving behind the end of rail at terminal is called buffer stop. ये आप लोगों ने काफ़ी जगह देखा भी होगा, लेकिन आपको पता नहीं है कि इसे बोलते क्या हैं, और आपको आइडिया तो लग गया होगा कि बफर स्टॉप क्या होता है। देखो आप सबने देखा होगा कि एंड में एक स्टॉपर सा लगा होता है, आप सामने पिक देख रहे हो, ये चीज़ एंड में लगाई होती है कि अगर बाई चांस इमरजेंसी में ये ट्रेन इसको बफर स्टॉप से रुक जाए। ये बेसिकली हर जहाँ टर्म जो रेल का एंड होता है वहाँ लगाया जाता है, जहाँ कोई स्टॉपेज हो, कहीं मतलब पटरी ख़त्म हो रही है, वहाँ पे ये बेसिकली बफर स्टॉप लगाया जाता है। तो अगला जो क्वेश्चन है, नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन, वो है the distance between the running edge of the stock rail and switch rail at switch heel is called heel clearance. ये सामने आप देख रहे हो, ये हील क्लियरेंस होता है, यहाँ हील ब्लॉक होता है, जो सामने आप देख रहे हो जहाँ से पटरियाँ साइड हो रही हैं। इसको मैं पिक के माध्यम से आपको अच्छे से समझाता हूँ। देखो जहाँ दो रेल हैं, मतलब एक जहाँ से आपने पुरानी पिक में देखा एक पटरी मतलब रेल सीधी जा रही है, दूसरी तरफ से उसमें मोड़ मोड़ आ रहा है, मतलब दूसरी पटरी दो, एक में से दो निकल रही हैं। तो वैसे ही आप सेक्शन देखो, एक रेल ये होगी, एक दूसरी इधर होगी। तो जो लास्ट रेल से लेके उसके अंदर की हील, मतलब ऊपर ही ऊपर आपको यहाँ दिख रहा होगा जहाँ एरो मारा हुआ है, हील क्लियरेंस, मतलब बाहर की रेल से अंदर की तरफ जो भी डिस्टेंस होता है उससे हम क्या बोलते हैं, हील क्लियरेंस। वैसे ही अगला क्वेश्चन क्या है, the distance between the adjacent face of the stock rail and the check rail is called क्या होता है वो flange way clearance. Flange way clearance आपको कहाँ दिख रहा है? पहले तो सबसे पहले इधर लेफ्ट साइड में देखो, फ्लेंज व्हील दिख रहा है आपको, व्हील दिख गया, उसके नीचे है फ्लेंज डेप्थ, फिर है हमारी स्टॉक रेल। तो उसी के उसमें क्या होता है, जैसे हमारा था बाहर से अंदर हील क्लियरेंस, इसमें क्या है अंदर अंदर जो होता है वो होता है फ्लेंज वे क्लियरेंस। मतलब दोनों में डिफरेंस क्या है, जो हमारी हील क्लियरेंस है वो होता है बाहर का face, right side left side से फेस से लेके जो अंदर की रेल होगी उसके लेफ्ट तक, वो हो गया हमारा हील क्लियरेंस। फिर आता है फ्लेंज वे क्लियरेंस, वो होता है अंदर से अंदर का डिस्टेंस, वो होता है हमारा फ्लेंज वे क्लियरेंस। इसमें और काफ़ी चीज़ें आपको क्लियर हो रही होंगी, फिश बोल्ट, फिश प्लेट कहाँ पे है, बोल्ट ऊपर उसके लगा, उसके ऊपर नट लगा है, फिर टंग रेल क्या होती है वो वहाँ दिखाई गई है, हील ब्लॉक दिखाया गया है, सब चीज़ें इस पिक से क्लियर हो रही होंगी। एक अच्छी पिक है ये, आप कर लो। बाकी आपको इसमें क्या है, अभी क्वेश्चन और भी ज़्यादा है, बीस पच्चीस क्वेश्चन है, रेलवे इंजीनियरिंग इंटरव्यू क्वेश्चन है जो आपको ये क्या है इंटरव्यू में नहीं, SSC का कोई भी एग्ज़ाम होता है या Junior Engineer का एग्ज़ाम होता है, जो छोटे एग्ज़ाम रहते हैं उनमें ये क्वेश्चंस देखे जाते हैं। आप इनको interview as a interview questions भी ले सकते हो और आपको ऐसे भी ये काम आएंगे। डेली हमारे वीडियोस आएंगी कि Interview Questions पे किसी भी हो गया, रोड का हो गया, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का हो गया या जो भी। और कल साथ में हमारा जो जॉब का लिंक एक आने वाला है, एक जॉब है, अच्छी जॉब है पीएसपी में, वो मैं आपको दिखाऊंगा। कल का वीडियो ज़रूर देखना, एक अच्छी जॉब आपके लिए होने वाली है। थैंक यू गाइस, अगर वीडियो पसंद आई होगी लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो क्योंकि काफ़ी हेल्पफुल चैनल है आप लोगों के लिए। इंटरव्यू क्वेश्चन मिलेंगे और जॉब्स के लिंक तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। Thank you.